विवित्ता की रिस्पेक्ट के बारे में बात करते हैं लेकिन राहूल गांदी और सिर्फ राहूल गांदी नहीं, स्टैलिन, केसियार, महभूबा, मम्ता सब कहते हैं कि आपकी पार्टी जो है उस विवित्ता को रिस्पेक्ट नहीं करती इसलिए चाहे बंगाल हो या आंधर तमिलनाडू, केरला और कश्मीर, इन सभी राजों में बीजेबी के कहीं घुस भी नहीं सकती है, सरकार बना नहीं सकती है, क्योंकि एक सेंट्रिस्ट, एक स्ट्रॉंग व्यूपॉइंट वाले पार्टी है, जो रीजिनल एस्पिरेशन्स को नहीं समझती। इसको एड्रेस करना ही चाहिए, और देश में मैं पहला मुख्यमंत्री हूँ, जो इतने लंबे समय तक राज्य का मुख्यमंत्री रह करके आया हूँ, और इसलिए राज्य के एस्पिरेशन्स क्या होते हैं, राज्य की आवश्यक्ता हैं क्या होती हैं, इसका मुझे भली भा समय हैं और इसी के कारण हम हिंदुस्तान के सभी राज्यों की भर्यापदेकि में दुनिया के महमान आते हैं तो पहले उनको दिल्ली में ही आना और जाना हो जाता था तो दुनिया को घर्व होता है कि भारत के पास दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है पहले कोई बोलता ही नहीं था और इसलिए तो मैं हरे को साथ लेकर के चलने का प्रयास करता है और मैं मानता हूँ वही रास्ता है हम विविदता में एकता के दर्शन करते हैं लेकिन आज दुर्भाग्य से कुछ नेता अ अपने नीजी स्वारत के लिए विविदता को एक दूसरे के साथ विरोध के लिए सीड्स के रूप में उप्योग कर रहे हैं यह बहुत बड़ा दुर्भाग्य है हमें विविदता में से एकता को पनपाना है तो आप कह रहे हैं से इससे अलगाववाद बढ़ेगा पिछ कि अगर इसे अभी नहीं रोका जाएगा तो सेपरेटिस एलमेंट्स आ जाते हैं कि जैसे अगर कश्मीर का अलग बात है नौर्थीज की बात अलग है लेकिन अगर आप द्रविड मूम्मेंट को देख लेंगे या कहीं और राज्य में देख लेंगे और रीजिनल आस्पि काम करने का तरीका कैसे होता हैं न होHAHA कि हमारे मत है सामाजिक न्याय के भारत जैसे देश में इतनी विवीधता भरा समाज ववस्ता और अगर सामाजिक न्याय के सिध्धान्थ में हम थोड़ा सा भी उचे नीचे करेंगे तो हमारे देश को भर नुक्षान होगा इसलिए समाज का छोटे से छोटे तबके के व्यक्ति को भी विकास में पूरा सहयोग मिलना चाहिए और विकास के लिए अवसर मिलना चाहिए जैसे समाज के अंदर सामाजिक न्याय की आवश्चता है वैसे ही राष्ट में भी कोई एक इलागा बहुत आगे बढ़ जाए और कोई इलागा पीछे रह जाए तो कभी भी देश का भला नहीं होगा हमारे हां सर्मांगिन विकास होना चाहिए सर्वस समावेशक विकास होना चाहिए सर्वस परसी विकास होना चाहिए सर्वहित में विकास होना चाहिए और इसलिए हम एक विशे ले करके आए जिसमें भी मैं देख रहा हूँ कि सभी राज्य हमारे साथ मिलकर के कंदे से कंदा मिला करके काम कर रहे हैं एक राज्य नहीं कर रहा है यह दुरभागे हैं बागी सब राज्य कर रहे हैं क्या है हमने देखा कि हिंदुस्तान बैं सो से थोड़े ज्यादा कुछ जीले ऐसे हैं कि जो राज्य की एवरेज से भी बहुत पीछे हैं हर प्रकार से वहां कड़े धन्तो सब राज्य जिलों को समान मिलता है तो ऐसा क्यों होता है गवर्णन्स के प्रॉब्लेम योजनाव का अमली करन नहीं हमने ऐसे जिलों को एस्पिर और जीलों से बात करता हूँ उन जीलों में है कल्यान करी योजनाए जयंधा से जैधा पुहुचे मैं राज्यसरकारों को प्रक्ना करता हूं कि वहां यंग आपसरों को लगाई है लिए सब्सक्थरों को या रिटारय ओनारों लोह को वहां मत पेजайте यंग लोगों को लग तो दो अच्छा पोस्टिंग देगे सभी राज्यों ने मेरी मदद की और आज यह जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक है वो राज्यों की एवरेज से भी कुछ तो आगे निकल रहे हैं कई परामेटर में आगे निकल रहे हैं अब देश का भला हो रहा है तो मेरा फेडरलिजम म हैं छोटे सी छोटी एकाइका भी भला हो अब जैसे ऑप्टिकल फाइब नेट्वर्क हिंदुस्तान के हर गाउं में जाना चाहिए हम लगे हैं प्रसे लगा रहे हैं पूरी ताकट लगा रहे हैं क्यों हमें तो पूरे देश को उपन लाना है यही तो रिजनल को एड्रेस करना का हमारा तरीका है